अगली खबर में बात करते हैं सतना की, जहां दशहरे की रात हुए एक हृदय विदारक हादसे में मासूम बेटे बेटी समेत मां की मौत हो गई। तीनों को गंभीर हालत में जिला अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। उधर एक साथ हुई तीन मौतों से विचलित परिजनों का गुस्सा भड़का तो उन्होंने अस्पताल में हंगामा कर तोड़फोड़ शुरू कर दी। पुलिस में मिली जानकारी के मुताबिक सतना शहर के कोलगवा थाना अंतर्गत पुरैनिहा बस्ती में रहने वाले रंजीत कुशवाहा की पत्नी संध्या कुशवाहा, बेटी प्रियांजलि उर्फ श्रेया और ढाई वर्ष के अबोध बेटे तनिष्क की बुधवार की रात घर में आग लगने के कारण मौत हो गई। बताया जाता है कि रंजीत ट्रांसपोर्ट नगर में गाड़ियों की बॉडी मेकिंग का काम करता है। बुधवार की रात वह दुकान में था। इसी बीच रात लगभग साढ़े नौ बजे घर में आग लग गई। उस वक्त संध्या अपने बेटे बेटी के साथ घर पर थी। उसने अपने पति रंजीत को आग लगने की जानकारी फोन पर दी। जब तक रंजीत घर पहुंचता आग तेज हो गई और धुआं उठने लगा, जिसे देखकर रंजीत के पड़ोसी विजय विश्वकर्मा ने भी उसे फोन पर जानकारी दी। पड़ोसियों ने घर के अंदर लगी आग में फंसी संध्या और उसके बच्चों को निकालने के प्रयास शुरू किया, लेकिन लोहे के दरवाजे अंदर से बंद होने के कारण उन्हें तोड़ने में काफी समय लग गया। आनन फानन में तीनों को वहां से निकालकर जिला अस्पताल लाया, लेकिन यहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इधर डॉक्टर्स ने मां, बेटी और बेटे को मृत घोषित किया और उधर परिजनों का गुस्सा भड़क उठा। उन्होंने इमरजेंसी ड्यूटी में तैनात मेडिकल स्टाफ के साथ गाली गलौज करते हुए तोड़फोड़ शुरू कर दी। नाराज लोगों ने मॉनिटर समेत अस्पताल के तमाम उपकरण फेंक दिए। अस्पताल में हंगामे की खबर मिली तो T I Kolgawan D P Singh Chauhan force के साथ वहां पहुंचे और स्थिति को नियंत्रित किया। कुछ ही देर में सी एस पी महेंद्र सिंह और एडिशनल एस पी एस के जैन भी अस्पताल पहुंच गए। परिजनों का आरोप है कि जब वे तीनों को लेकर अस्पताल पहुंचे तो वहां कोई डॉक्टर नहीं मिला, किसी ने जल्दी नहीं दिखाई। उधर डॉक्टर्स का कहना है कि इमरजेंसी ड्यूटी में तैनात दो डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ ने तुरंत उन्हें अटेंड किया, लेकिन अस्पताल पहुंचने के पहले ही तीनों की सांसें थम चुकी थी। पड़ोसी और परिजन दमकल के भी देरी से पहुंचने पर नाराजगी जाहिर कर रहे थे। घर में आग लगने का कारण तो फिलहाल स्पष्ट नहीं हो सका, लेकिन सबों की स्थिति देखकर आशंका जताई जा रही है कि तीनों की मौत जलने से नहीं बल्कि दम घुटने से हुई है। जिस वक्त तीनों को अस्पताल लाया गया था उस समय सिर्फ संध्या के चेहरे और हाथ पर आग से थोड़ा जलने के निशान थे, जबकि बच्चों के शरीर नहीं झुलसे थे। पड़ोसियों ने बताया कि रंजीत को दो कमरे के घर पर टीन सेट की छत है, जबकि दरवाजे भी लोहे के लगे हुए हैं। आग लगने के कारण टीन सेट और दरवाजे भी गर्म हो गए होंगे, जिन्हें खोलना मुश्किल हो गया होगा। इस दौरान धुएं के कारण दम घुटने से तीनों की मौत हो गई। पुलिस का कहना है कि मौत की वजह पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने पर साफ होगी। आग कैसे लगी यह भी स्थल निरीक्षण कर पता लगाया जाएगा।